प्रिये दोस्तों आपका हमारी यूटूब चैनल पर हार्दी श्वागत है आप मारी चैनल को सब्सक्राइब करें और वियल आइकन को दबाएं तक कि हमारी दूसरी नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें इस वीडियो में यूग मश्रब्द किसे कहते हैं जानकारी दिजा रही है आप यूग मश्रब्द की परिभासा कहें या यूग मश्रब्द किसे कहते हैं बात एक ही है हिंदी के अनेक सब्द ऐसे हैं जिनका उचारन प्रायस समान होता है लेकिन उनकी अर्थ भिन्ध होते हैं हिंदी में अनेक सब्द ऐसे हैं जिनका उचारन प्रायस समान होता है लेकिन उनकी अर्थ भिन्ध होते हैं इन्हें यूग मश्रब्द कहते हैं अब हम आपको यूग मुश्रब्द की पजभासा दूसरे सब्दों में बता दे रहे हैं हिंदी में कुछ सब्द ऐसे हैं जिनका प्रियोग गद किया पेच्छा पद में अधिक होता है हिंदी में कुछ श्रब्द आएसे हैं जीनका प्रियोग गध किया पेच्छा पद में अधिक होता है इन्हें यूख मुश्रब्द या समोचरित प्राय भिननार्थक सब्द कहते हैं अब आपको हम एक बात और बताते रहे हैं आप यूग मुशब्द कहें या समोचरित प्राय भिनार्थक सब्द कहें बात एक ही है अगर आपको पूँच दिया जाए कि समोचरित प्राय भिनार्थक सब्द किसे कहते हैं तो आप समझ जाईए कि युग्म सब्द को ही समुचरित प्राय भिनार्थक सब्द कहते हैं बात दोनों एक ही है दोनों को युग्म सब्द कहें या समुचरित प्राय भिनार्थक सब्द कहें इस वीडियो में इतना ही इसी के साथ हमारी वीडियो शमापत होती है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो लाइक सेर जरूर करें